बिसमिल्लारमान ररहीम, आज बचो हमने यह स्टार्ट करना था किस तरीके से जो के हमने एजंडा तेह किया था आज की मीटिंग का वह यह था कि आप बच्छो को बताऊंगा how you can make graphs of your parameter और यह एक एजंडे का हिस्सा तो इसमें बेटा यह देख लो सबसे पहले तो यह कि यह बच्छी ने एक treatment wise data को analyze किया है आईशा मुबीन लड़की का नाम है और यह आपका data जो था यह आई थिंक वह फीनो-ग्रीक वाला था तो फीनो-ग्रीक वाले data में हमारे पास 16 ट्रीटमेंट्स थी इसको इसका graph बनाने के लिए सबसे असान तरीका नंबर बनते यह कि अभी इसमें आईशा कोई आपने को मैंशन नहीं किया यह मैंशन कर दिया number of leaves ठीक है good हो गया तो जो तो parameter है ना ऐसे number of leaves one two three four यह देखें यह चार parameter है आईशा के पास यह सब को शीटे नजर आ रही है number of leaves one two three four और यह अक्सर बच्छों का data ऐसे है क्योंकि उन्होंने sequence में data लिया हुआ है तो जब आप इस तरीके से इनको यह बना लें इस तरह टेबल बना लें तो अब अगली कहानी जो इसके बाद चलनी है वो यह है कि अब इनका graph कैसे बने ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले तो यह काइंडली मुझे बताना कि number of leaves one किस date को लिया था two किस date को लिया था यह ह हमने देखना है वह यहां से मुझे लगता है मुझा चल जाएगा यह जो dates इसने यहां पर mention की हैं यह लिखी हुई है number of leaves पहले जो थे वह अठाई से एक को लिए थे तो यहां पर मैं यह number of leaves के आगे यहां पर इसको लिखने लगा हूँ अठाई से एक ठीक है दूसरे इसने लिए है number of leaves यह वाले मैं सारी कापी कर रहा हूँ एक साथ ही फिर उदर असानी हो जाएगी मुझे रखने में यह देखें जी पेस्ट वैल्यूस यह हो गया और यह डेट आगई यह डेट आगई इन दोनों का मठा लेते हैं यहां से इ 10 फरवरी को डैटा लिया फिर इसने 20 फरवरी को डैटा लिया पिर इसने तीन दो मार्च को मेरे ख्याल में शाहिद डैटा लिया गालबन यही लग रहे है ठीक है थोड़ा डेट लिकने में गलती की नगा इसमें अब जो आइशा यह एक बार देख लो काइंड यह डेट तो मार्च में जाना चाहिए ना आपका उसमें आ रहा है अब इसमें बेटा ध्यान से देख लो सारे बच्चे सबसे पहले तो देखें ट्रीटमेंट को और जो आपका डेटा है इसको एक किसी एक को ऐसे पकड़ ले पकड़ने के बाद उपर इंसर्ट का एक option है मैं थोड़ इसको किस्क्रीके से मैं जूम के बार बहुत नीचे ले जाता हूं यह ठीक है यह देखिए ऊपर यह इसको स्लेक किया स्लेक करने के बाद बाद इधर इंसर्ट पे गए इंसर्ट में आपने जो डैटे के लिए ग्राफ बनाना है वह आपने यह चूज करना है ऊपर वाला यह ठीक है इंसर्ट में यह चार्ट में यह उपर वाला सबसे इसमें टूडी कॉलम ठीक हो गया यह टूडी कॉलम को आप इस्तेमाल कर सकते हैं नंबर वन इस तरीके से यह मैंने बना लिया अभी यह चार्ट यह ग्राफ को इतना खुबसूरत नहीं नदर आ रहा और बड़ा जीवोगरीब सा दिख रहा है बारा ट्रीटमेंट्स का तो इसको आप आपने इसके साथ थोड़ी सी फॉर्मेटिंग करनी है सबसे पहले तो यह एक औरिंज कलर का बार नजर आ रहा है यह हम देखते हैं इसमें से यह पहले वाले का हमने यह निकाल देना है बलकि इसको असान अलफाज में कर दो इसको और असान कर दो प्रिट में शो यू यू यह हमारा इनीशल डेटा था आप सिरफ डेटे को पकड़ें यह पकड़ा यह डेटा था पोई उपर से लेबल ने उठाया इंसर्ट में गए टूडी कॉलम यह कॉलम बना लिए उसके बाद राइट कलिक करें स्लेक्ट डेटा में जाए पर लगा दें अभी यह नंबर लिखे हुए हैं यहां पर नंबर नहीं लिखने मैं आईशा को बिताता हूं यहां पर क्या लिखना है भी पहले यह ऐसे करें ठीक है यह हमने अब यहां पर देखें यह पर पल कलर में एक चीज़ हो रही है और एक जो है यह बलू कलर में श में अपडेट हो जाएगा यहां पर क्या लिखना है मैं बाद में भी बताता हूं क्या चीज़ नमबर वान तो यह बटा इसमें सीख लें नमबर टू इसकी फॉर्मेटिंग में यह उपर वाला टाइटल आपने खतम कर देना यह अच्छा नहीं लगता यह बार्स जो इसके लंबी-लंबी लाइन नजर आ रही है आपको छोट-छोटी इनको खतम करने का तरीका यह है कि आप इसके लाइन के उपर एक बार क्लिक करें तो यह देखें दोने तरफ ऐसे नुखते बजने नजर आएंगे स्लेक्ट होगी है सारी लाइन नजर आ रही है तो डिलीट का ब अच्छे करने यह ब्लू दिखने में अच्छा लगता लेकिन जब प्रिंट का लेंगे उसमें कोई अच्छा नहीं लगेगा तो मैं करता हूं डबल क्लिक करता हूं डबल क्लिक करने से यहां पर मेरे पास फॉर्मेट चार्ट एरिया खुल गया अगर आप पुराना को उपर से यह ब्लैक कलर में ब्लैक कलर चूज करना है यह ब्लैक कलर चूज करना है यह नदर आ रहा है ब्लैक लाइन लगी नदर आ रही सबको इसी तरह इसको क्लिक किया नीचे वाले एकस एकसिस को यह नबरों पर क्लिक करना है यह नबर पर क्लिक किया फिर लाइन पर ये fill color में line पर solid line और ये black color को ये दोनों दिहेışें black color आपके सामने आप लिखे नदर आ रहें प्रेर हो गया उसके बाद ये जो इसके अंदर ये ब्लू कलर के बार्स हैं इसके अंदर से किसी एक बार को एक बार क्लिक करना है सिरफ यह एक बार क्लिक किया तो यह देखें सारों के ओपर यह ऐसे निशान नजर लगे नजर आ रहे हैं इसका मतलब यह सारे बार स्लेक्टेड है अब इसमें आप सॉलेड फिल करेंगे बॉर्डर वाले को खतम कर दें वैसे बॉर्डर भी सॉलेड लाइन ललर जो है वह वह आपने ब्लू नहीं लेना बलके हलका सक्कुलर यह सेंटर में कलर लाइट ग्रे यह आपने चीज़ कर दें तो इसके आप एचे देखें यह लॉट केलर अंदर ब्लैट कलर का बॉरडर और वाइट anos इस तरीके से आप इसको फिल्टर मैंने यहां बात क ही है कि आप ने ये बार को एक बार क्लिक करना बहुत बड़ी वजा उसका अगर आप कही तसली के लिए बात-बचे इंदर करते हैं कि यह लो तर neutrwarming क प्रसेट नहीं कि इसमें तो वो कलर सिरफ उसी बार का चेंज होगा बाकी बारों का चेंज नहीं होगा अगर आपके साथ ऐसा इशू आ रहा है तो इसका मतलब है आपने सरफ एक बार स्लेक्ट किया उसका असान तरीका यह है कि आप चार्ट के उपर कहीं पर भी बार ऐसे क्लिक करें उसके जाके जब फिल करेंगे इंशालला तो वहर चीज जो है पूरे पार के उपर फिल लो जाए उसके बार इसी में यह य ये वाई आकसिस के आला जो एकसिस है इसके उपर कलिक करें यहां पर सबसे एंड़ वाल अप्शन है टिक मार्क्स एक्सिद उप्शन एक्सिद ऑप्श यहां पर देखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस डिजट्स है, जो कि बहुत ज्यादा है, तो इसको कम करने का तरीका क्या है, आप कहते हैं कि यार मैं ऐसा करता हूँ, यहां पर यह यूनिट्स में मेजर पॉइंट्स, पॉइंट फाइफ पर यह ल स्कीम बेटा आपने यही रखनी है, लाइट ग्रे कलर अंदर और ब्लैक कलर का बॉर्डर, पार्स के रिद्गिर्द, नीचे य एक्सिस पर और एक्स एक्सिस पर और वाइक्सिस जो है, इसके उपर यह जो टिक मार्क्स हैं, यह आपने इस जगह से सिरफ इस तरीके से इन से नीचे नहीं है, ऐसे ही हैं सारे मुझे से अग्री करते हैं, तो हम यह य एक्सिस पो वन से भी स्टार्ट करवा सकते हैं, उसके लिए मिनिमम वैल्यू वन कर देता हूं, और मैक्सिमम वैल्यू फाइव है, तो यह देखें, अब बार ज्यादा खुबसूरत लग रहे है एक से स्टार्ट किया जीरो की बिजाए, तो जीरो वन टू थी फॉर फाइव ज्यादा खुबसूरत लग रहे हैं, मैक्सिमम हाइड जो है वो फॉर के पास है, या फॉर पॉइंट सम्थिंग है, तो फाइव की भी हमें जरूरत नहीं है, फाइव की बिजाए अगर फॉर खुबसूरत लगेगा, ठीक है, यहां पर मैं कहता हूँ, पॉइंट फाइव पर लगा कर देखते हैं, बहुत ज्यादा अगर कंजेस्टन फील हो रही है, जैसे आप फील होने लगए कि नहीं या यह तो बहुत ज्यादा क्रीब-क्रीब होगे, तो फिर बेशक सिंपल ही चार भी रहने थे वो भी काफी, एक्सपेरिमेंट करें अपने टेबल के साथ, आपको उससे पता चलेगा किस तरीके से मैंने इनको लगाना है, इवन के 0.7 पर लग सकता है, जैसे आपको बेतर लगे वैसे आप इसको कर सकते हैं, लेकिन 0.7 को अच्छा पेमाना नहीं है, मैं इससे disagree करता हूं कि आप even number में digits को रखें, odd number में मत लेकर तो यह देखें, one से लेकर, four तक, five तक ही कर देता हूं, ऐसे बुरा लाग रहा उपर से, five तक कर देता हूं, axis option, maximum value, four point five की जाए, five कर दी, enter किया, यह देखें, यह इसका बच्छी का एक बड़ा उपसूरत graph बन इसके अंदर हमने वो line लगानी है side पर, उसके लिए फिर यहीं पर आए, उपर axis option के नीचे एक option आता है, tick marks, tick marks को खोले, इसमें major types जो है, इसको outside कर दे, outside से यह बाहर वाली side पर बड़े-बड़े tick marks लग जाएंगे, ठीक है, यह नुक्ते नज़र लगे आ रहे हैं आपको ठीक हो गया, अब उसके बाद इसमें, जो असल बात बेटा करनी है, वो यह है कि इसके अंदर यह आप digits लगाने, digits लगाने के लिए, यहां पर plus का sign आ रहा है, उससे कर ले, data labels तूंडे, data labels, या फिर इस जगह से chart element, chart design में, chart elements में data labels का option अवेलेबल है, यहां से outside and click कर सकते, यह elements से आपका digits लगे, लेकिन यह हमें नहीं चाहिए, हमें यहां पर letters लगे चाहिए, उसके लिए क्या करना है, किसी एक पर एक बार click करें, यह देखें सारे select हो गए हमारे सामने, अब हम क्या करेंगे, हम जाएंगे last option पे, इसमें जाएंगे label options, label option में value को खतम करेंगे, अब value खतम होई, वहां पे सब कुछ खतम होगी है, value from cell को click करें, value from cell में उसने एक table खोल दिया, उसने का बताएं क्या value है, तो यहां से लेकर ऐसे नीचे तरतीब के साथ, सारा कुछ एक साथ select किया, okay किया, तो यह उसमें digits जो थे वो, जिस चीज के जिसके आगे digits लगाए बच्ची ने वो उसने सके ओपर लगा दी, clear हो गया, इसी तरह मैंने आपको एक standard error या LSD value वाका था जो इस बच्ची के 2.04 आ रही है, तो 2.04 भी इसमें लगाना जरूरी है, वो कैसे लगाना है, आज नही बात बताने लगा, वो लगाने का तरीका यह है, कि right click फिर इसी त सकता है, ठीक है, error बार पहले लगा ले, वो ऐसे दिखेंगे, आपको थोड़े से उससे गबराना नहीं है, वो पहले थोड़े से खराब ही होते है, value जहन में रखनी है, कितनी है आपकी, 2.04 है, तो आप यह करता हूं इसको, यह देखे, यह error बार्स है, अच्चा है, 2.04 ल is equal to, यह divided by 2, उससे यह होगा कि यह half हो जाएगी, half हमें चाहिए, अच्छा, अब half होगी, 1.02 आगी, अब 1.02 लगानी है इसके पर, यह देखें, इसको ऐसे एक बार क्लिक किया, इस बार को, यह सारे select हो गए, जब सारे select हो गए, तो यहां पे आपके सामने, खुद ही option बोट साइड ऐसे ही, कैप ऐसे ही, एंटर करें, तो यह आपके 1.02, यह बची ने data में वैल्यू थोड़ी गलत लिखी है, यह इतनी बड़ी वैल्यू नहीं हो सकती, तो आईशा, यह kindly मुझे data दोबारा दिखाना, यह वैल्यू गलत है, अगर आपको वैल्यू नहीं मिलती तो यह बार को डिलीट करतें, ना लगाएं, ऐसे सरफ लेटर लिखे रहने तें, यह भी काफी, clear हो गया जी, और अब जो आखरी चीज इसमें करनी है, यह हमने इसकी सारी फॉर्मेटिंग कर ली है, सिरफ इस जगह पर एक हवाला देना है कि यह कौन सी चीज है, और नीच सामने अब यह कौन सी चीज थी, यहां पर पूरा नाम लिखेंगे भी उसका, वो है, लीव्स, ठीक है न, यह लीव्स है न, तो लीव्स और यह इसका यूनिट क्या है, एंटर करके एक बार, ब्रैकेट में लिखा, और यह ब्रैकेट बंद कर दी, नंबर, लीव्स इन नं ट्रीटमेंट्स, तो यह आपका ट्रीटमेंट्स हाँ, क्लियर हो गया यह, एक्सेस टाइटल को रिनेम किया, अगर आपसे यह नहीं होता है, ऐसे नंबर नीचा नहीं लिखा जाता है, तो लेकिन लीव्स ऐसे नंबर लिखना यह ज्यादा बेटर है, अच्छा फिर आखर फिल में वाइट कलर भर दें, सारे चार्ट में वाइट कलर भर दें, और बॉर्डर में नो लाइन को क्लिक कर दें, कोई बॉर्डर नहीं चाहिए, तो अब यह देखें, वाइट कलर भर गया चार्ट के अंदर और साइड पे आपको को बॉर्डर नजर नहीं आ रहा, कोई यूं लिख लें बल्के आप इसको मैं चेंज करवा देता हूं depending on your parameter आप इसको लिखें number of leaves और नीचे bracket में लिखें 18 जनुवरी यह देखें मैं लिख रहा हूं 18 जनुवरी दो हजार एक्षिस यह इस देट को हमने data लिया था number of leaves जनुवरी है जी 28 जनुवरी 28 है 28 है 28 कर देते हैं वह आप कर लें जो आपको बेतर लगती है 28 कर लें यह देखें प्रियर हो गया now this is a good table जो भी हमने बनाया ठीक हो गया इसका color लेकिन थोड़ा सब ठीका है color इतना डार्क नहीं है यह लाइने ज्यादा डार्क है यह फीके फीके लाग रहे हैं तो फीके को सीधा करने का असान तरीका नुकर पर क्लिक करें home पर जाएं और यहां पर यह फ गुट टेबल यह रैडी है पेस्ट करने के लिए आप इसको कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं लेकिन अभी हाँ एक चीज जो मैं सुरी भूल गया यह ट्रीटमेंट अब आपने आपर चेंज करनी वह ट्रीटमेंट जो आपने यहां पर लिखी थी ना बेटा यह बनाना पील प कि दर गया आपका नेक्स्ट टैप लेट में शो यू यू यह इसमें आप बेटा यहां पर लिखें टी वन और इसी तरह इसको नीचे को ऐसे टी सिक्स्टीन तक आईशा के केस में ट्रीटमेंट ही रहने दें उसकी ट्रीटमेंट बहुत बढ़ी है वह इस जगह पर पूर चार्ट को यह तो लेकिना के केस में एसी रहे यह तो होगया चार्ट बनाना कैसे है उस पर लेटर सिबिस्ति कर लिया यह आपके सामने मैं रख रहूं इसलिए कि आपको नज़र आए इसको एक बार क्लिक करें तो यहां पर आप को यह पिए पिक्स लीए वो नंबर चेंज होगा लेकिन हमको सेट कर सकते हैं गबराने की बात नहीं है इस पे क्लिक करें एक्सिज ऑप्शन पे आएं एक्सिज ऑप्शन को री सेट कर दें यह देखें हर चीज खुदा खुदी सेट हो और यहां पर आप आईशा जो काम की चीज है जैसे जैसे टाइम गुजरता गया नंबर ओफ लीफ बढ़ते चले गए तो अब देखें मिनिम नंबर ओफ लीफ चार से उपर है सारे अगर हम अपना टेबल चार से स्टार्ट करें अब इसके अंदर हम यहां पर इसका जो टेबल का यह वैल्यू है एक्सिज ऑप्शन में मिनिमम वैल्यू फोर करें तो यह रेखें अब कितना खुबशूरत एक पैटर नजर आ रहा है टेबल के अंदर पहले वो पैटरन उसमें नजर नहीं आ रहा था एतना क्लियर नहीं था अब वो ज्यादा क्लियर हो गया डिजेट्स भी ठीक हैं सिरफ यह एक नंबर चेंज करना है और यह उपर यह जो लैट्रिंग यह चेंज करनी है लैट्रिंग चेंज करने के लिए यह यह वाली लगी है उसके लिए इसको क्लिक किया यहां पर गए लेबल ऑप्शन पर गए वैल्यू फ्रॉम सेल में टेबल इंतहाई असानी से बंचत यह उसकी एक एक इग्जैमपल मैं दे रहा हुँ कि मैंने भी आपके सामने दूसरा टेपल बनाया है इसकी डेट जो थी वह ती दो दो दस तस फर वीडिक इसकी डेट बनती है यह मैं यहां पर दस फर लिखने जा रहा हूं यह देखें यह दो टेबल आईशा के बन गए है आई होप आपको यह नजर आ रहे हैं सब बच्छों को इसी तरीके से आप अपने अपने टेबल बनाने हैं सब बच्छों बार चार्ड बनाने हैं कलर स्कीम ग्रे ब्लैक एंड वाइट यही रखनी है इसके लावर कोई कलर इ में किसी किसम पर अच्छा जब यह सारा काम कर लें तो इसको पेस कैसे करना यह भी मैं यहां पर सिखागी है प्रीटमेंट के उपर क्लिक करें और इसको यह बोल्ड करें यह बोल्ड का बटन है नंबर ओफ लीज को क्लिक करें बोल्ड करें यह अच्छा लगता टेबल के इस तरह यहां पर भी इसको लेकर आगर आपने यह बोल्ड करना तो फिर अपने सारे टेबल में यही फॉर्मेट रखे अगर नहीं तो फिर ऐसी रहने दे जैसे पड़ा अच्छा पेस करने का तरीका से खा दूँ आप आपको पेस करने के लिए डैफिनेटल आपके पास एक खोल की इस वर्ड की फाइल में यह तो मैं इसको घान लगाऊं और यहाँ से कापी करना है कॉंट्रॉल की लेकिन वहां पर टेस वैसे नहीं करना वहां पर आपने पैस्पेसिल में जाना है अरूरे टे किलिक कर और यह की आपिक्चर का ऊप्शन और भूल यह लगा फिक हो गया तो ऐसे लगा लें चाहाव तो यह पेश्पेशल कoupशन यहां से निकालकर इसमें ये पिक्चर जोन सी मरधी चूज कर लें वो आप लगा सकते हैं इसको आप लगानी है पिक्चर का फाइदा यह है कि इसको आप बड़ा रिपोर्ट में तस्वीरे लगाएंगी ग्राफ की वो पिक्चर की फॉर्म में लगाएंगी किलियर हो गया सब बच्चों को तो यह मेरे ख्याल में एक टॉपिक हमने एजंडे का बड़ी डिटेल में डिस्कस कर लिया इसमें कुछ सवाल है चैट में कुछ आई है आवाज करते हैं यह क्लियर हो गया सब बच्चों को आईशा यह काइंड़ी एलस्ट वैल्यू जरा एक बड़ चैंज कर लेना मुझे लगता है यह थोड़ा सा गलती है यह इस से थोड़ी होगी अब यह कितनी है मुझे नहीं पता यह देखनी पड़े है ओके नहीं इतनी है नहीं सब सिर्टन की सब्सक्राइब की सीम हो सकती नहीं वह सकती है कि कापी पेस्ट हुआ है कि हरके लस्टी वैल्यू डिफरेंट होती है ऑच्छ खेर इसको अब मैं सेव करें लगां जी यह आपके साथ शेयर करनूंगा स्क्रीन यह आईशा का डैटा मैं सेव कर दिया अब आल चाहती हो हुमेरा लाइने ना लगाएं पिर अब यह बताएं कि क्या कहना चाहती हो तर्वो किसी ने पूछा था कि रीवियू अफ लिटेचर कितने इक पेजिस का होना चाहिए हम लोगों ने कोई और रिपोर्ट देखी थी तो उसमें तक तक पेजिस बन रहे थे देखें उसमें बात यह है कि अगर तो किसी ने काम ली ना करना तो फिर जितने मर्गी रिवियू अफ लिटेचर के पेज डालता रहे अगर आपके आप माशाला आप सब बच्चों ने काम किया है आपने डेटा लिया है आपने अनालिसिस किये हैं और यू आर लर्निंग हाओ टू हमें पेजिस की कोई कमी नहीं है तो मैंनता आपको यह का है कि सिर्फ काम की बात लिखें जो किसी को पढ़ने का मज़ा भी है और उसका कुछ फाइदा भी है रिव्यू आफ लेटरेचर का मतलब यह है कि आपके टॉपिक्स रिलेटिड पहले अगर को काम हो चुका है तो आप उसका हवाला दे देंगे उसके बारे मरें बता देंगा अगर फ़र्द करें ऑनियान के ऊपर जो आप यह अभी जैसे आईशा करें आप नहीं देखा और गनिक वेस्त इस्तमाल किये हैं किसी क्रॉप पर और गनिक बेस एस इस्तमाल हुए है और उन्होंने उससे को र समझते हैं कि उसको पर लिट्रेचर बहुत ज्यादा दस्तियाब है बहुत ज्यादा चीज़े पब्लिश हुई हुई है और बतानी भी जरूरी है तो ठीक है लिख लें जितना आपका दिल करते हैं तो इवन के रिव्यू आफ लिट्रेचर तीन सफों का भी हो सकता है सिर्फ तीन सफों में भी खत्म हो सकता है अगर आपको लिट्रेचर ही न मिले अपने टॉपिक से रिलेटेड या वो काम ही निया हो तो फिर रिव्यू अफ लिट्रेचर किस बात कर फिर वो लिट्रेचर बहुत थोड़ा होगा तो यह हो गया यह टॉपिक है हमारा दुबार कर दो काइंडली मैसिज टाइब करो मारा या फिर वाइस मैसेज बेजो वाट्सइब में इसमें करते हो यह या इसको समझ लेना चीज़े जो मैंने और हैं अच्छा अब उसके है हमारे पास वह प्रशा स्ट का नुमान तो नमान जो है इस electro लेके पर्सबीं टो है अभी कि मेरी समझ से बाहर है कि यह फाइल क्या जाते को नमान यह करना चाहरे हो क्या दुखाना चाहरे और यह बना इसमान हाँ जी सर ये वाटरशीट है ओके इसके इस तरफ कुछ भी ने लिखा हुआ ग्लास नमबर है क्या है ये केले डिफरेंस आपने का था निकाल के लैदा लिखना वो मुझे पता है मैं ये पूछ रहा हूँ एक पही आपकी फाइल बड़ी पुराइल तो खेर है नहीं पता नहीं आपने क्या किया हुआ फाइल के साथ रूलर भी लगा दिया अच्छा है वो तो मैंने सभी कर दिया इ हमान आप करना यह है इसमें इसका व्यू आपने गलत लिया हुआ यह वाला यह व्यू लेना है यह आपका टोटल डेटा इसमें आपके पास हाइड्रोपोनिक के जो पहले यह फूल स्ट्रेंथ के हैं यह पांच गलास है ऐसे ही है फिर शूगर के भी पांच है सब के यहमने आपके पांच सहल हमने उपको एक compete किया इसमें यह मर्ज की उप्षण यह रही इसको March नंट यहां से ना मिले तो हम इसके बाहरी हुआ और घावर एवर्यज आवरेशव की एवरिज लेंगे कि कितना इन में पानी डाल यह रहा ब्रैक्ट बंद यह इसकी अब्रिज है ठीक हो गया तो उसके बाद इसी को अब आप नीचे ड्रैक कर लेते हैं यह हमारे बाकी ट्रीटमेंट्स की भी आवरेज आदे यह देखें यह आखरी पांथ गलासों की आवरेज निकाल दी उसने अब सिर्फ कंट्रोल की रागी वह चार हैं इसलिए मैंने उसके अवरेज नहीं निकाली उसके लिए लग फार्मूला लगाता हूं इस इकल टू एवरेज और यह चार गलास जो कंट्रोल के थे इसमें रखके एंटर कर दिया एक बार यह लगा लिया तो आगे फिर असान ह हो गया काम हमारे लिए सिंप्ली इसको ड्रैक करना है और इसने आपकी सारी आवरेज आपको दे देनी हैं यह यह आपके पास आगया डैटा फाइनल और यह उसके हैं उपर डिजिट्स इसका आपको बनाकर देना ग्राफ तो मैं आपको बता देता हूं कैसे बनाना है इसक होता है इसमें लिखेंगे इन चीज यह कुल स्ट्रेंथ यह है यह है यह कंट्रोल सी टेस्ट वैलियू यह इसको हम बेटा इसमें डाल देंगे इदर इसको डालेंगे इसमें इसको डालेंगे, इसमें इसको डालेंगे इसमें और आखर में आपका फिर्म प्रोड केस्द है। अच्छा अब येकर सिर्फ इनको हम ऐसे लेँगे इस केस्सेन में हम इसकी वाटर शीट के लिए हम बार चार्प 2 बार चार्ट में यह मारा डेटा है डेटा भी गलत है डेटे को इस तरह कर लेते हैं ताकर असलेक्ट डेटा सीरीज का नेम एडिट किया उपर से यह डिजट लिखा नीचे वाली वैलिउस जो है वो वलत हैं उनको हम ऐसे यह फार्मूला फुड़ा सा गलत कह रहा है लिखा हुआ है कि कोई नहीं हम इसको देख लेते हैं अभी एडिट इस वैलिउस एंड पुट इट लाइक डैट ओक जो नहीं कर रहा हुए उसकी वज़ा यह है कि वार्मूला जो है न वह सही लगा नहीं हुआ वैलिउस को ठानी रहा है हम इसको करते हैं अभी सट करते हैं चंट्रोल सी कॉपी राइट क्लिक किया पेस्ट वैल्यूस वैल्यूस सिरफ पेस्ट कर लाइट अ नेक्स्ट एड पीरीज नेम यह और इसकी वैल्यूस यह मुझे सोच लेने वे चलो मैं इसको नुमान आपको बनाकर भेजता हूं पर टाइम थोड़ा मैं नहीं चाहरा कि मीटिंग सारी इसी में लग जए और कुछी नुमान इसके लावा जो रहती है वह मुझे प्टाओ और के सब्सक्राइब करो ना यह मैंने आपको दी इसको फाइनल करके वह देखो भी उस बच्ची ने कितनी प्यारी शीट बनाई हुई थी आप भी वैसे शीट बनाओ तो यह मारा की शीट पी अच्छी यह देखो मेरी बास इस तरीके से आपने इसको करना है आपने एक ख आगे आपने यह यह अपनी जो आपके पैरामिटर जो भी आपने लिए नंबर ओफ ली वगएरा वगएरा उनको ऐसे नंबर देखकर उनके वैल्यू नीचे लिखनी है रेट ऑस चेंज भी यह देखें सारे उसमें लिखे हुए बच्ची लिए क्लियर हो गया यह इसको कर आगी है तब से लेट तुम आई हो हमारा शुरू में इंतदार करते हैं ग्रूप लिटरी अगर लेट हो जाए तो फिर हमने किसी को क्या कहना है नेक्स क्लास में बात करते हैं नेक्स क्लास में हम बात करेंगे कि अब यह जो अन्यन वाले बच्चियां इनके डैटे को कैसे करने हैं और दूसरे नमबर पर अगर किसी की वैल्यू पी की 0.05 से ज्यादा है तो क्या करें यह दोस्त वालते जो आपने का थे उनका जवाब हूँ मैं अभी आपको देता हूं नेक्स मीटिंग में निशाल लोग।